Hello everyone, welcome to my channel. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो यहाँ पर अब हो गए हैं दोपहर का एक बज गया है। मॉर्निंग का जो मेरा काम है वो फिनिश हो चुका है और ये भी ऑफिस जा चुके हैं। तो बस अब मैं दोपहर के खाने की ही तैयारी करूँगी और उसके मतलब जो भी मैं अभी बनाऊँगी वही मेरे शाम को काम आ जाएगी सब्ज़ी। तो बस वही अब मैं स्टार्ट करूँगी बनाना। तो मैंने सोचा उससे पहले आप लोगों से थोड़ी सी मैं बात कर लेती हूँ। ये कैसी हाई होती है, देखना कहीं और और हाई कहीं और हैं। तो ये अपने अभी स्कूल का काम कर रहा है, बैठा यहाँ पर, क्योंकि क्लासेस अभी ऑनलाइन ही चल रही हैं और अभिनव का जो स्कूल है अभी इंडिया से ही कंटिन्यू कर रहे हैं, क्योंकि क्लासेस तो ऑनलाइन ही थी। तो अभी यहाँ पर इसकी एडमिशन नहीं करवाई है, इस साल यहाँ पर एडमिशन होगी, क्योंकि मैं दिसंबर में आई थी तो स्कूल इसका इंडिया में ही था, तो चेंज नहीं करवाया। तो पहले जो पूरा साल ये सेकंड क्लास में है तो वो कंप्लीट करेगा, तो इस साल इसकी एडमिशन यहाँ पर होगी। तो इसका जो क्लासेस हैं वो सुबह से स्टार्ट हो जाती हैं और यहाँ के मतलब दुबई के साढ़े ग्यारह बजे और इंडिया के अकॉर्डिंग साढ़े यहाँ साढ़े ग्यारह बजे इसकी यहाँ क्लासेस ख़त्म हो जाती हैं और इंडिया के अकॉर्डिंग एक बजे इसकी क्लासेस ख़त्म होती हैं। तो तो इसकी वजह से और इसकी जो क्लासेस हैं वो लगातार चलती हैं, बीच में पा, पाँच मिनट का भी गैप नहीं होता। एक ख़त्म होती है दूसरी का लिंक आ जाता है, दूसरी का दूसरी ख़त्म होती है तीसरी का लिंक आ जाता है, तो वो लगातार चलती हैं। और साढ़े ग्यारह बजे तक मैं इसके साथ बैठती हूँ। उसके बाद जो इसका होमवर्क है, ये जो टेस्ट वगैरह होते हैं, वो अब तो बस वही टेस्ट ही चल रहे हैं। वो आधे आधे घंटे की क्लास होती है और उसमें बस इसका टेस्ट होता है। तो उसके बाद मैं इसको काम करवाती हूँ, थोड़ा इसका स्कूल का जो होमवर्क होता है वो करवाती हूँ, तो वो करता है ये बैठ के। अभी मैंने इसको वही दिया हुआ है, सम्स दिए हुए हैं मल्टीप्लाई के, वही कर रहा है ये। तो उसके बाद फिर मैं अपना दोपहर का जो अपना काम है वो स्टार्ट करती हूँ। डेली का भी फेब का तो यही स्टार्ट हो गया है, क्योंकि अब जो अभी तक इनको जो सिलेबस करवाया है बस उसके टेस्ट वगैरह होंगे। तो तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम करते हैं मेरी जो आज की रेसिपी है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर करूँगी। तो चलिए चलते हैं किचन में। किचन में तो मैं आ गई हूँ किचन में, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी अपनी आज की जो रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। तो, तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जो आलू मटर की जो सूखी सब्जी होती है वो शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। ये मैंने यहाँ पे आलू को पहले से बॉयल करके कट करके रखा हुआ है और ये ग्रीन पीस है उसको भी मैंने बॉयल करके रखा हुआ है। और जो इसमें मसाले मैं यूज़ करूँगी वो है ginger garlic green chilli and एक अनियन को मैंने कट करके रखा हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। ये यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और उसमें मैं सरसों का जो ऑयल है, मस्टर्ड ऑयल, वो डालूँगी।
और गैस को ऑन कर दूँगी। सब मैं पहले मस्टर्ड ऑयल को पकाऊँगी। आप लोगों को पता ही है कि मैं जो मेरी वेजिटेबल जो भी सब्ज़ी होती है वो मैं मस्टर्ड ऑयल में ही बनाती हूँ। आपका जिसमें मन करे उसमें आप बना सकते हैं। तो यहाँ जो ऑयल है वो अच्छे से पक गया है तो मैं इसमें जीरा और धनिया डाल दूँगी। इसके बाद इसमें ये जो जो कटिंग करके रखे थे हमने सारे अनियन गार्लिक और जिंजर ये सब कुछ डाल देंगे और इनको फ्राई करेंगे अच्छे से। ये मेरे पास जो वुडन के स्पैचुला थे वो नहीं थे तो मैं पहले स्टील का ही अपना यूज़ करती थी। तो ये मैंने कल ही मंगवाया है यहाँ पे। एक्चुअली मैं यहाँ पे जाती थी जो सुपरमार्केट होती हैं उसमें लेने के लिए मतलब यहाँ पे दो सुपरमार्केट तीन सुपरमार्केट हैं जो हमारे पास है नीचे। एक बिल्डिंग में ही है, एक एक दूसरी मतलब कि दूसरी बिल्डिंग में है और एक और है। तो जो दो हैं वो तो वहाँ से तो सिर्फ़ ग्रॉसरी का सामान मिलता है, लेकिन जो थर्ड है वहाँ से घर का कुछ भी सामान आप ले सकते हो, कुछ भी। टावल जैसे कि बर्तन वगैरह, ग्रोसरी का, हर चीज़ वहाँ पे मिल जाती है। तो वहाँ पे हम देखते थे तो बाकी सब होता था, बट ये वुडन के स्पैचुला वहाँ पे थे नहीं। और जब हम कहीं और जाते थे तो घूमने में इतने व्यस्त हो जाते थे कि याद ही नहीं रहता। तो फिर इसको हमने ऑनलाइन ही ऑर्डर किया है। ये यहाँ पर हम प्याज को अच्छे से अपने जो मसाले हैं इनको अच्छे से भूनेंगे। जब ये भुन जाएँगे तो इसमें हमने जो हमारे जो सूखे मसाले हैं वो डालने हैं। क्या हुआ बेटा? देखिए हमारे जो मसाले हैं वो ये भुन गए हैं। अब मैं इसमें जो हमारे सूखे मसाले हैं वो डालूँगी। नमक, मिर्ची, हल्दी एंड धनिया पाउडर। तो इनको भी अच्छे से मिक्स करके मैं पका लूँगी। हल्दी ताकि हल्दी है जो अच्छे से पक जाए। गैस को सिम ही रखना है, क्योंकि अगर गैस की जो फ्लेम है वो हाई होगी तो जो हल्दी है वो जल जाएगी। तो अब मैं इसमें जो हमारे बॉयल्ड आलू हैं उनको मैं डाल दूँगी। और साथ में ये जो ग्रीन पीस है जो हमने बॉयल करके रखी है, हम वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। अब हम सब्ज़ी में अच्छे से उसको मिक्स करेंगे।
तो अब हम सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट के लिए अभी इसको, यानी दो तीन मिनट के लिए अभी पकाएँगे ताकि जो हमारे आलू हैं वो थोड़े करारे हो जाएँ। तो इसको हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो अब हम सब्ज़ी को पलट लेंगे। अब मैं इसमें ड्राई मैंगो पाउडर होता है, वो इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी। ड्राई मैंगो पाउडर और गरम मसाला इसमें ऐड कर दूँगी मैं। अब इसको भी मिक्स कर लेंगे हम। ये सब्ज़ी है जो बड़ी जल्दी बन जाती है और खाने में भी बड़ी टेस्टी होती है, क्योंकि हम पहले से ही आलू को बॉयल कर लेते हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता बनने में। पाँच मिनट में ही बन के तैयार हो जाती है ये सब्ज़ी और खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगती है। इसके साथ अगर पूड़ी बनाए ना तो ये और भी टेस्टी लगती है सब्ज़ी। देखती हूँ अभी तो नहीं, क्योंकि अभी तो अभिनव और मैं ही हैं, तो शाम को देखती हूँ इसके साथ पूड़ी ही बनाऊँगी जब ये ऑफ़िस से आ जाएँगे। और ये साथ ही मैं इसमें जो हरा धनिया है वो ऐड कर दूँगी। पूड़ी के साथ बड़ी टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। तो इसमें हरा धनिया ऐड करके हम मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारी जो सब्ज़ी है वो बनके तैयार है और कुछ नहीं इसमें करना, बस सब्ज़ी जो है हमारी बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। आपको इसके साथ रोटी बनानी है रोटी बनाइए, पराठा बनाना है पराठा बनाइए। अगर आपने इसके साथ पूड़ी बनानी है पूड़ी बनाइए, बट पूड़ी ज़्यादा अच्छी इसके साथ लगती है सब्ज़ी के साथ, बड़ी बहुत टेस्टी लगती है। तो हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। तो बस इसके बाद मैं थोड़ी रोटी बना लूँगी। बस अभी नमने और मैंने ही खानी है, ये तो ऑफिस है, तो शाम को पूड़ी बनाऊँगी मैं इसके साथ। तो सब्ज़ी हमारी बन गई है, तो चलिए बस मैं इसको अब निकाल लेती हूँ दूसरे बर्तन में। और जो मैंने ये थोड़ा सा सामान फैलाया है तो मैं सब्ज़ी को निकाल लूँगी अब दूसरे बर्तन में। और जो मैंने ये थोड़ा सा जो अपने किचन में सामान फैलाया है मैं इसको भी ठीक कर लूँगी। तो उसके बाद मैं मिलती हूँ आप लोगों से। तो सब्ज़ी हमारी यहाँ पर बनके तैयार है, तो बस अब मैं उसके साथ अभी रोटी बना लूँगी। तो चलिए बनाते हैं रोटी। तो ये आटा मैंने पहले से लगाया हुआ था और तो चलिए बनाते हैं रोटी। ये अभी है जो वो ग्रीन पीस खाएगा नहीं, इसलिए मैंने उस सब्ज़ी में से थोड़े से आलू हैं वो निकाल लिए हैं और उनको अच्छे से मैं ऐसे मसल लूँगी और उसके लिए एक आलू का पराठा बना दूँगी दही के साथ। तो चलिए मैं इसको अच्छे से मसल लेती हूँ।
अभिनव का जो ना दोपहर का खाना है वो हो गया तैयार। तो चलिए उसको देती हूँ। अभिनव? हम्म ये लो बेटा।
Eat, get, eat. Go eat, get eat.
तो चलिए मैं अभी खाना खा लेती हूँ, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ। तो चलिए जो किचन है वो मेरी क्लीन हो गई है। तो मैं आप लोगों को बता रही थी जो मैंने वुडन के स्पैचुला ऑनलाइन मंगवाए हैं तो ये हैं वो। ये। तो इसमें one two three and four वो जिसके साथ मैं अभी सब्ज़ी वगैरह बना रही थी। और साथ में इसका ये स्टैंड है। तो इसको मैंने ऑनलाइन मंगवाया है। बड़ा क्यूट सा है ये, मुझे इसका जो स्टैंड है बहुत बहुत अच्छा लग रहा है। क्यूट सा है। और इसके साथ ही मैं आप लोगों के साथ एक एक चीज़ और है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। एक सेकेंड। तो ये है हमारे किचन का नया मेहमान टू इन वन ब्लेंडर जिसको मैंने यहाँ से परचेज़ किया है। तो एक्चुअली पहले था मेरे पास बट उसमें क्या होता था कि अच्छे से जो मसाला है उसको अच्छे से नहीं पीसता। चटनी वगैरह उसमें बना सकते हैं, लेकिन जैसे शाही पनीर वगैरह बनाएँ, उसके लिए मसाला बिल्कुल फाइन पिसा हुआ चाहिए, वो नहीं होता था। ये इसलिए मैंने लिया है तो इसमें हो जाएगा। तो मैं आप लोगों को इसको ओपन करके दिखाती हूँ। तो ये है हमारे किचन का नया मेहमान। तो ये है हमारे किचन का नया मेहमान। तो इसके अंदर एक और जार है। ये रहा छोटे वाला। ये इस टाइप से, इस टाइप से। तो एक्चुअली जो पहले था मेरे पास, इसको ऐसे ओपन करके ये लग जाएगा। तो पहले जो मेरे पास था उसमें अच्छे से मसाला है जो नहीं पिसता था, इसलिए हमने ये लिया। तो अब इसमें मसाला वगैरह, क्योंकि एक दिन मैंने शाही पनीर बनाया था तो उसमें एक बहुत देर तक करो तब जाके उसमें, तब भी फाइन पेस्ट उसमें अच्छे से नहीं बनता था, तो इसी वजह से ये वाला हमने लिया है।
मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि मैंने ये इसको बाय किया क्योंकि उसमें अच्छे से बनता नहीं था। तो जब तक जैसे शाही पनीर वगैरह हो गया या कोई और वेजिटे सब्ज़ी वगैरह हम बनाते हैं जिसमें फाइन पेस्ट की ज़रूरत होती है तो ना बने तो सब्ज़ी का जो है वो टेस्ट नहीं आता उस टाइप से। तो इसी वजह से मैंने इसको बाय किया है। और चटनी भी अच्छे से नहीं उसमें पीसती थी पीसती थी, अच्छे से नहीं होती थी, क्योंकि थोड़ी मोटी मोटी बनती थी। तो ये कहते हैं कि मुझे बिल्कुल पीसी हुई चटनी चाहिए तो उसमें वो भी नहीं होती थी, उसमें मोटी मोटी चटनी बनती थी। तो दूसरा कारण ये है इसको लेने का। और घर पे, हमारे घर पे तो मेरे पास सब कुछ था, लेकिन यहाँ पे अभी आए हैं तो धीरे धीरे सेट होगा। और दूसरी बात, यहाँ किचन थोड़ा छोटा है तो सामान रखने का भी स्पेस नहीं है। तो इसलिए ज़्यादा सामान तो मैं नहीं लूँगी क्योंकि फिर इधर उधर रखना पड़ता है, उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। बस इतना सामान मैं चाहती हूँ जो किचन में ही रखा जाए। तो मुझे तो बड़ा मज़ा आ रहा है। स्पेशली लेडीज़ को बहुत अच्छा लगता है जब वो किचन का कोई सामान लेती हैं। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को मेरी जो वीडियो है अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching my channel.